गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी हिंदी टीचर आज आपको साहित्यिक हिंदी के पाठ पाँच, जिसका शीर्षक है चिपको आंदोलन के विषय में बताऊंगी। बच्चों, इस पाठ को पढ़ने का मुख्य उद्देश्य बच्चों में प्रकृति प्रेम और संगठन की भावना का विकास करना है। आइए इस आंदोलन के विषय में कुछ जानते हैं। वर्तमान समय में पर्यावरण की रक्षा के लिए एक नई चेतना दिखलाई पड़ रही है। विज्ञान और तकनीकी के प्रसार से पर्यावरण और प्रकृति पर भारी पड़ रहा है। एक ओर विकास आवश्यक है तो दूसरी ओर पर्यावरण को सुरक्षित रखना भी आवश्यक है। इन दोनों में संतुलन न हो तो खतरे की स्थिति से बचना संभव नहीं होगा, अर्थात इन दोनों में, में संतुलन होना अति आवश्यक है। इसी संदर्भ में चिपको आंदोलन शुरू हुआ। इसके सूत्रधार सुंदरलाल बहुगुणा हैं, जो गांधी जी के नेतृत्व में स्वतंत्रता आंदोलन के सेनानी भी रहे। टेहरी गढ़वाल के हिमालय क्षेत्र में पेड़ों को कटने से नदियों की बाढ़ और भूस्खलन की घटनाएं होने लगीं। सुंदरलाल जी ने फैसला किया कि इस दुष्कर्म को रोकना होगा। यह मनुष्य द्वारा प्रकृति का बेजा शोषण तो है ही, मनुष्य द्वारा मनुष्य के पैरों तले की जमीन खींच लेने का जघन्य अपराध भी है। इस दुष्कर्म से सबसे अधिक आहत क्षेत्र की स्त्रियां थीं। सुंदरलाल जी ने क्षेत्र के लोगों का आह्वान किया। विशेषकर उन्होंने स्त्रियों का आह्वान किया, क्योंकि वहाँ पर स्त्रियां ही जंगल में ईंधन के लिए पेड़ों से लकड़ियां इत्यादि चुनने के लिए जाती थीं। उन्होंने प्राणों की रक्षा के साथ साथ इसे अपने पेड़ों की रक्षा की भी करनी है। उन्होंने यह कहा कि हमें अपने प्राणों की रक्षा के साथ साथ पेड़ों की भी रक्षा करनी है। सुंदरलाल जी ने कहा, हम अपने पेड़ों से चिपक जाना है ताकि सौदागरों की मशीनें पेड़ों से पहले हमें काटें। बच्चों, इस आंदोलन की चर्चा न केवल अपने देश में ही बल्कि विदेशों में भी खूब रही। विदेशों में भी इस लोग इस आंदोलन की चर्चा कर रहे थे। बच्चों, पर्यावरण की रक्षा करना हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि पर्यावरण अगर सुरक्षित है तो हम सुरक्षित हैं। धन्यवाद बच्चों।